हम बात करने वाले हैं IT sector के एक छोटे से माइक्रो शेयर के बारे में। हम माइक्रो नहीं कह सकते क्योंकि उसका मार्केट कैप जो है 600 करोड़ के आसपास है। माइक्रो पेनी से तो ऊपर है, लेकिन पेनी शेयर अभी, क्योंकि 600 करोड़ का मार्केट कैप अभी भी पेनी शेयर में ही आता है, तो इसलिए हम इसको पेनी शेयर बोल रहे हैं दोस्तों। यहाँ पर हम कंपनी के अगर रिटर्न्स की बात करें तो लास्ट फाइव ईयर में 277% के सीएजीआर से कंपनी ने काफ़ी अच्छे मल्टीबैगर्स रिटर्न्स बनाकर दिए हैं। कंपनी का मार्केट कैप अभी बहुत छोटा है, इसलिए ग्रोथ का पोटेंशियल भी बहुत ज़्यादा है। कंपनी अंडर वैल्यूड देखने को मिल रही है। कंपनी ने लास्ट फाइव ईयर में 500% से ज़्यादा का रिटर्न्स भी बनाकर दिया है। तो दोस्तों यहाँ पर कौन सा वो शेयर है उसके बारे में हम पहले फंडामेंटल्स देख लेते हैं, उसके बाद कंपनी के बिजनेस देखेंगे क्या क्या डेवलपमेंट करती है वो IT sector का वो जो शेयर है। तो दोस्तों यहाँ पर हम कंपनी के स्टॉक के पी की बात करें तो 28 यहाँ पर स्टॉक का पी देखने को मिल रहा है और बुक वैल्यू कंपनी की 15 है। देखो कोई भी शेयर हो, अगर मैं आपसे कहूँ कि आप टीसीएस बाय करके रख लो, इन्फोसिस बाय करके रख लो, wipro बाय करके रख लो, तो ठीक है, नो डाउट अच्छे शेयर हैं, अच्छा रिटर्न मार्केट देंगे, लेकिन लॉन्ग टर्म में देंगे और बहुत धीमे चलेंगे। अगर आप कोई नया शेयर ढूंढ रहे हैं, देखो ये कंपनी जो है 2014 में ही इनकॉर्पोरेटेड हुई थी, इनकॉर्पोरेटेड मतलब बनी थी या फिर जो भी है स्टार्ट हुई थी, तो अभी ये कंपनी बहुत नई है, इसमें ग्रोथ का पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है, इसलिए मैं आपको इस स्टॉक्स को फोकस में लाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर आप आरओसी और आरओई देखोगे यहाँ पे तो 140 और 106% का आरओसी आरओई अच्छा देखने को मिल रहा है। इंट्रिंसिक वैल्यू कंपनी की 534 है और इससे नीचे ही कंपनी का प्राइस जो है ट्रेड कर रहा है, तो अभी भी ये शेयर बहुत ज़्यादा अंडर वैल्यूड है। अगर हम बात करें यहाँ पर कंपनी के पास एफ आई की होल्डिंग थी तो 0.16% की प्रमोटर्स के पास होल्डिंग भी एफ आई की होल्डिंग है और रिजर्व जो है कंपनी के पास छः सौ करोड़ सॉरी छः पॉइंट थ्री थ्री करोड़ के पड़े हुए हैं। और लाइबिलिटीज़ की बात करें तो 5 करोड़ की लाइबिलिटीज़ है, सवा पाँच करोड़ की कह सकते हैं हम, और एसेट्स कंपनी के पास ज़्यादा ही हैं, तो काफ़ी अच्छी चीज़ है। प्रमोटर्स की होल्डिंग में यहाँ पर काफ़ी अच्छी है, अट्ठावन पॉइंट नाइन परसेंट की है। वहीं अगर हम बात करें आज इंडस्ट्री पी की बारे में बात करें दोस्तों तो 31 है, जबकि स्टॉक अभी 28 है, तो अभी भी ये शेयर अंडर वैल्यूड देखने को मिल रहा है। कंपनी अपने एसेट्स से रिटर्न ऑन एसेट्स, कंपनी के पास जो एसेट्स होते हैं उनसे अठहत्तर परसेंट का रिटर्न्स भी जनरेट कर पा रही है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। अठहत्तर परसेंट का रिटर्न्स बहुत होता है। कंपनी ने लास्ट फाइव ईयर में 277% की सी एच आर से रिटर्न मार्केट दी है। कंपनी के पास 5.89 करोड़ का कैश भी पड़ा हुआ है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो। और ग्रोथ का पोटेंशियल कितना है, 0.10। प्राइस अर्निंग ग्रोथ रेट, कितना प्राइस में आप खरीदोगे जिससे ये अर्निंग करेगी और कितना ग्रोथ करेगी, उसका जो पैरामीटर है वो यहाँ पर है 0.10, एक से कम होना चाहिए, जो कि एक से काफ़ी कम है। यहाँ पे हम देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों कि 277% की सीधा से कंपनी ने लास्ट फाइव ईयर से रिटर्न्स बढ़ाकर दिए है। और उसका जो सबसे बड़ा रीजन रहा है वो रहा है कंपनी के, के रेवेन्यू, कंपनी के नेट प्रॉफिट में कंसिस्टेंसी के साथ ग्रोथ होना। 2020 में ही ये कंपनी जो है मार्केट में आई थी, तब से देख सकते हो आप 4 करोड़ की सेल्स थी 2020 में जून में, जबकि दिसंबर 2022 में बढ़कर के 20.28 करोड़ हो चुकी है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 1.27 था और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 30% था, जो कि अभी ऑपरेटिंग प्रॉफिट 8.29 हो गया और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन बढ़ करके 30 से 40.88 हो चुका है।
नेट प्रॉफिट की अगर हम बात करें गाइस यहाँ पे तो 1.21 करोड़ से बढ़ करके 8.22 करोड़ हो चुका है और ईपीएस सॉरी 0.88 करोड़ से बढ़ करके 6.313 करोड़ हो चुका है और ईपीएस वन रुपीज़ से बढ़ करके दोस्तों कितना हो चुका है 5.17। तो ईपीएस अर्निंग पर शेयर आपको पर शेयर कितना कमा के दे रही है कंपनी, वो भी कंसिस्टेंसी के साथ ग्रो कर रहा है। और वहीं आप देख सकते हो कंपनी का compounded sales growth, compounded profit growth तो काफ़ी अच्छे से ग्रो किया है कंपनी ने, आप देख सकते हो यहाँ पे। और वन ईयर का सी ए है वो 41% का है और रिटर्न ऑन इक्विटी काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। अगर हम बात करते हैं कंपनी पास कैश की, तो कंपनी पास पहले कैश पड़ा हुआ था 7 करोड़ का, जो कि अभी माइनस में हो गया है। ये छोटी कंपनी है, इसके पास कैश होना ये कोई, अ, मतलब ऐसा नहीं कि होना ही चाहिए, छोटी कंपनी है, इनके पास नहीं भी हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों हम जिस कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं उसका नाम है ksolve India limited. अब इसकी जो सर्विसें हैं, प्रोडक्ट्स हैं, यहाँ पर देखो कितनी बड़ी कंपनी है, मतलब इस कितने बड़े लेवल पर काम कर रही है। Ksolve India limited is incorporated 2014 में ही तो कंपनी बनी थी। Is engage in software development, enterprise solution, consulting, providing IT solution to companies across sector such as real estate, e commerce, finance. देखो किसके सेक्टर में, sector such as real estate, e commerce, finance, telecom and health care ETC में कंपनी काम कर रही है। ksolve correct develop the best possible software solution. It is servicing clients across several countries. बहुत सारी कंट्रियों में इसके क्लाइंट्स हैं। 410 plus in house technology expert हैं, ठीक है। और ksolve is a 360 degree software solution, मतलब हर तरीके से इसको 360 डिग्री मतलब हर तरीके से सॉल्यूशन निकाल के देती है। Known in the industry for the expertise, ये इसकी एक्सपर्टीज के लिए जान, जानी जाती है इन बिग डाटा। और इसके अलावा यहाँ पर देखें तो सेल फोर्स हो गया, डी ओ वी पी सी हो गया, जावा, माइक्रोसॉफ्ट, ओपन शिफ्ट, इन सबके साथ जो कंपनी जो है टाटा सन्स में काम करती है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी हो गया, मशीन लर्निंग में भी काम कर रही है। तो यहाँ पर हमने देखा दोस्तों मशीन लर्निंग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी, ये बहुत ही एडवांस लेवल की टेक्नोलॉजी पे काम कर रही कंपनी। और आप इसको देख सकते हो यहाँ पर कंपनी ने रिटर्न्स भी काफ़ी अच्छा खासा बनाकर दिया है। तो इस तरीके से हम देखें तो यहाँ पर कंपनी का जो रेवेन्यू है वो सेगमेंट वाइज रेवेन्यू देखा तो सर्विस प्रोवाइड कराती है, उससे 90% का रेवेन्यू, 94% का रेवेन्यू आता है। और प्रोडक्ट एंड कस्टमाइजेशन से 6% का रेवेन्यू आता है, ठीक है। तो mobile and open source technology से 14% का, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से 11% का, सेल फोर्स से 39% का, क्यूए और ऑटोमेशन से 5% का, बिग डाटा से 16% का, जावा माइक्रोसॉफ्ट से माइक्रो सर्विस से 15% का। जियोग्राफिकल स्प्लिट की बात करें तो इंडिया से 26% का, यूरोप से 9% का, नॉर्थ अमेरिका से 60% का। अमेरिका से ज़्यादा रेवेन्यू आता है क्योंकि अमेरिका में IT sector कंपनियों का रेवेन्यू बहुत ज़्यादा आता है वहाँ से। और ऑस्ट्रेलिया से 2% का, बाकी से 3% का आता है। क्लाइंट्स की बात कर रहा हूँ यहाँ पे तो the companies currently include on point group, Share Master, Night Broadband, Ecognio, Count About, Cut Yeti, Hardy National among the among others. ये कंपनी के क्लाइंट्स हैं। During financial during financial year 22 the client base remained widely diversified with 35 plus IT service clients across 20 plus countries. तो 20 प्लस कंट्रीज में कंपनी के 35 प्लस आईटी सर्विस के क्लाइंट्स और जुड़ते 2020 में remained with the top five clients contribution of अड़तालीस परसेंट। अड़तालीस परसेंट का टॉप फाइव जो बड़े बड़े क्लाइंट्स होते हैं उनसे अड़तालीस परसेंट मतलब आधा रेवेन्यू आता है उससे, हम ये कह सकते हैं। तो यूएसए और यूएसए से इसको बहुत सारा रेवेन्यू आता है अमेरिका से, है ना। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं यहाँ पे। तो इसके आईपीओ की बात करें तो the company was listed on the NSE Emerge platform on July छः दो हज़ार बीस में इसका आईपीओ आया था। तो the company has entered into strategic partnership with Salesforce, Adobe, Odoo and Burple Drupal Association. तो कंपनी ने अभी पार्टनरशिप भी कर किया करी है, हैज एंटर्ड मतलब पार्टनरशिप कर चुकी है। किसमें पार्टनरशिप की है? सेल्सफोर्स के साथ की है, अडोब के साथ, ओडो, इन सब के साथ जो कंपनी अपना बड़े पैमाने पर काम करने की कोशिश कर रही है। यहाँ पर हम देखेंगे, मैंने फाइव ईयर का चार्ट ओपन कर रखा है। फाइव ईयर का मतलब ये 2020 में ही कंपनी का आईपीओ आया था, तो अभी तो फाइव ईयर हुई ही नहीं है। तो तब से कंपनी ने अब तक जो है चार सौ पंद्रह परसेंट का रिटर्न मार्केट दे चुकी है। और कंपनी के अगर हम क्वार्टरली इसकी अगर हम बात करें, प्रिवेंट की बात करें तो देखो कितना ग्रोथ कर रहा है। बाईस करोड़ से बढ़, बारह करोड़ से बढ़ करके दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में, दिसंबर दो हज़ार बाईस में इक्कीस करोड़ हो चुका। और यहाँ पर हम क्वार्टरली रेवेन्यू की बात करें, प्रॉफिट की बात करें तो ये यहाँ पर आपको दिखेगा चार करोड़ से छः करोड़। और ईयरली अगर हम बात करें तो ईयरली आप देख सकते हो, ईयरली इस कंपनी का जो रेवेन्यू है वो दस करोड़ से बढ़कर के छैंतालीस करोड़ हो चुका है। और वहीं अगर हम ईयरली प्रॉफिट की बात करें तो zero point six eight crore से बढ़कर के सोलह करोड़ हो चुका है। तो इस तरीके से दोस्तों हमने देखा यहाँ पर कंपनी कंसिस्टेंसी के साथ ग्रोथ कर रही है। कंपनी का प्रॉफिट और रेवेन्यू ये क्या है, बैकबोन होता है किसी भी कंपनी की। अगर किसी कंपनी का रिजल्ट आता है, ठीक है, अब रिजल्ट आएंगे कंपनियों के, अगर उसकी नेट प्रॉफिट में गिरावट होती है तो उसके दूसरे दिन जाके देखना मार्केट में उसका क्या असर होता है, हालत खराब हो जाती है। तो जहां कंपनी के एक बार क्वार्टर रिजल्ट खराब होने पर नेगेटिविटी दिखती है मार्केट में, तो जब कंपनी कंसिस्टेंसी के साथ ग्रो कर रही हो रेवेन्यू और सेल्स में, तो वहां पर कितना रिटर्न मार्केट देगी जो कि दिया भी है। तो आप इसको कंसिडर।